ओम शांति। 11 अगस्त 2023 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, हीरे जैसा बनने का पुरुषार्थ करना है। हीरे जैसा बनना अर्थात सूर्यवंशी राज्य में ताउसी तख्त का अधिकारी बनना। इसके लिए आज बाबा ने विशेष अटेंशन दिलवाया है योग के ऊपर, दूसरा श्रीमत, फिर बाबा ने कहा स्वदर्शन चक्रधारी भी बनो और देही अभिमानी बनो। हीरे जैसा बनने के लिए ये विधियां Aaj ki Murli में बाबा ने बताई। योग के लिए बाबा ने कहा हीरा, हीरे जैसा बनने के लिए तुम्हें पूरा योग लगाना है। इस संगम पर सत बाप, सत टीचर, सत सतगुरु हमें मिला है। तीनों संबंधों से अगर सारा दिन हम बाबा को याद करेंगे तो निरंतर याद में रह सकेंगे। इस समय संगम पर हम ब्रह्मा के बच्चे हैं और शिव बाबा के पोत्रे हैं। ईश्वर की गोद मिलने से ही हमारा जीवन हीरे जैसा बन जाता है, क्योंकि बाप के संबंध से बाबा हमें सुख का वर्षा देते हैं, हमें वैकुंठ का मालिक बनाते हैं। और टीचर के संबंध से बाबा हमें ज्ञान सागर बनकर ऐसी पढ़ाई पढ़ाते हैं जिससे हम ताउसी तख्त के अधिकारी बन जाते हैं। तो सारा दिन स्मृति में रखना है, इस नॉलेज से हमें क्या मिलता है, इसलिए ये पढ़ाई कभी मिस नहीं करनी है। पढ़ाई हमें रेगुलर पढ़नी है। और इसके साथ हमें ये भी स्मृति में रखना है कि बाबा ने जो हमें नॉलेज दी है, इस नॉलेज को दूसरों को भी देना है, क्योंकि पढ़ना है और हमें दूसरों को पढ़ाना है। हम गॉड फादरली स्टूडेंट है, कर्म करते हुए, घर में रहते हुए इस नशे में रहना है। सतगुरु बनकर बाबा हमारी सदगति करते हैं, सतगुरु बनकर के हमें पावन बनाते हैं, हमें पुजारी से पूज्य बनाते हैं। दूसरा, हीरे जैसा बनने के लिए बाबा ने कहा स्वदर्शन चक्रधारी बनो। बाबा ने कहा बुद्धि में स्वदर्शन चक्र फिरता रहे तो तुम हीरे जैसा बन जाएंगे।
बाबा ने आज मुरली में बताया कि सतयुग और त्रेता में तुम चैतन्य में सत, सतयुग और त्रेता में तुम चैतन्य में सारी सृष्टि के मालिक थे। द्वापर में आकर के आप बहुत साहूकार रहते हैं, इसीलिए बहुत बड़े-बड़े मंदिर बनाते हैं, हीरे जवाहरात उसमें लगाते हैं। लेकिन कलयुग में आते ही घोर अंधियारे में आ जाते हैं। तो संगम पर फिर बाप आकर के हमें स्मृति दिलाते हैं, हमें एडॉप्ट करते हैं, हम ब्राह्मण बनते हैं। तो बाबा स्मृति दिलाते हैं, स्वदर्शन चक्रधारी तुम ब्राह्मण हो। दूसरी स्मृति हमें दिलाई बाबा ने, त्रिकालदर्शी तुम ब्राह्मण हो। तो ये स्मृति इमर्ज होते ही हमें ये भी याद में दिलाया कि तुम ही विष्णु कुल में आने वाले हो, तो यहाँ तुम्हें पुरुषार्थ करना है, संपूर्ण निर्विकारी बनना है, सच्ची कमाई करनी है। जितना यहाँ पुरुषार्थ करेंगे उसका प्रारब्ध सतयुग में मिलेगा। तो बाबा ये स्मृति दिला रहे हैं, तुम त्रिकालदर्शी हो, तुम्हारे आगे वर्तमान और भविष्य स्पष्ट है, जिसके आधार पर तुम सच्ची कमाई कर संपूर्ण निर्विकारी बन, बन सकते हैं। अर्थात बाबा हमें ताउसी तख्त का अधिकारी बनने के लिए इस स्वदर्शन चक्र के थ्रू सब कुछ बता रहे हैं। इसके साथ साथ स्मृति में रखना है देही अभिमानी। बाबा कहते अगर तुम देही अभिमानी बनते जाओगे तो तुम हीरे जैसा बन सकते हो। देही अभिमानी बनने की दो विधियां बाबा ने बताई। पहली विधि बाबा ने बताई कि तुम्हें ये स्मृति में रखना है कि अपना स्वभाव सरल बनाना है। जितना स्वभाव सरल होगा उतना संगठन में हम चल सकते हैं। तो ये तभी चल सकते हैं अगर देही अभिमानी होंगे। देह अभिमान होगा तो हंगामे आदि होते रहेंगे। दूसरी देही अभिमानी बनने की विधि बताई, सर्व आकर्षणों से मुक्त। देह, संबंध, पदार्थ, इस पुरानी दुनिया के आकर्षण से अपने को मुक्त रखना है, क्योंकि धन दौलत सब कुछ ही खत्म होने वाला है। तो बाबा ने इस वैराग्य की स्मृति दिलाई। तो इस पिछाड़ी जो भी ये है कखपन है, इसके पिछाड़ी धक्का क्यों खाते हो? तो बाबा ने इसे इसको स्मृति दिलाई कि इन सब के आकर्षण में तुम नहीं जाओ, देही अभिमानी होकर के रहो। जितना देही अभिमानी होंगे उतना बाबा की याद रहेगी और संस्कारों में पवित्रता आएगी। फिर बाबा ने श्रीमत के लिए कहा कि तुम जितना श्रीमत पर चलोगे उतना हीरे जैसा बनते जाओगे। श्रीमत है कि गफलत नहीं करनी है, माँ बाप का बन करके फिर फारकती नहीं देनी है।
और ज्ञान रत्नों का दान कर दूसरों को आप समान बनाना है। मम्मा बाबा की तरह ज्ञान की नई नई युक्तियां निकालनी है। ये इस तरह सेवा करेंगे तो तुम भविष्य में राजा रानी बन सकते हो। तो इसी तरह ये इन बातों को Aaj ki Murli se हम अटेंशन में रखेंगे। ओम शांति।